जवाहर पुर्चीनी मिल में स्टीम टैंक फट गया और इस बड़े हाथसे में तीन मजदूर जो वहाँ पर काम करें थे हुए उनकी जान चली गई पांच से ज़्यादा मजदूर खायल हुए हैं सभी खायलों को अस्पताल में भड़ती कराए गया है रामकोट थानक शित्रे के जवाहर शुगर फैक्टरी की एगटना है शुगर फैक्टरी में ये बॉयलर फटने से हाथसा हुआ है और उसकी वज़त से जहां पर आसपास काम कर रहे हैं तीन मजदूरों की जान चली गई और पांच मजदूर घायल हो रहे हैं इसा बताया जानकारी आ रही है रामकोट थानक शित्रे के जवाहर शुगर फैक्टरी का मामला है उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश में ये मामला आपको बढ़ रख रहे हैं जहांपर सीधा पुर में जवाहर पुर में चीनी मिल में स्टीम के दौरान जो स्टीम की एक बॉयलर होता है वो बॉयलर भड गया और इसकी वज़त से तीन मजदूरों की जान चली गई